नमस्कार साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, मैं डॉक्टर Durgesh katara और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर grow vet man. साथियों, आज मैं जिस डिजीज के बारे में बात करने वाला हूं वो आपको इस वीडियो अंतर्गत मैं आपको बिल्कुल क्लियर रूप से दिखाऊंगा और इस बीमारी का नाम क्या है ये भी बताऊंगा। साथ साथ साथियों, ये कितनी खतरनाक होती है ये भी बताऊंगा और इसको आसानी से कैसे पहचाना जा सकता है ये भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले साथियों, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। तो साथियों, ये जो buffalo आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ये हीफर है और साथियों ये नॉन प्रेग्नेंट है। जी हाँ साथियों, ये ज्ञावन नहीं है। तो साथियों, इसके जो चेहरे पर आपको ये दिखाई दे रही है स्वेलिंग, इस साइड में ये देखिए साथियों, ये पशुपालक का कहना है कि ये छोटी सी थी और ये इस पॉइंट से स्वेलिंग आई थी साथियों, और छोटी सी थी, अब ये आंख तक भी पहुंच गई है और कान तक भी पहुंच गई है। तो साथियों, ये क्या तकलीफ हो सकती है इसके बारे में बताऊंगा। और इसमें थोड़ा सा ये भी संदेह होता है साथियों, लेकिन इसका टेम्परेचर भी चेक करते हैं साथियों कि इसका कितना टेम्परेचर है। तो साथियों, इसमें संदेह क्या हो सकता है? संदेह कभी-कभी ये होता है साथियों कि हमें लगता है कि इसके चेहरे या इसके आंख को किसी मधुमक्खी या बर या कुछ विषैले कीड़े जो इन्हें डंक मारा हो या खा गए हों साथियों, उस कारण से भी स्वेलिंग हो सकती है। पशुपालक का जो संदेह था साथियों, वो उसी को लेकर के था कि हो सकता है ऐसा कंडीशन हो, लेकिन इसमें और रोग में डिफरेंट क्या कैसे करेंगे, तो वो करेंगे टेम्परेचर से साथियों। जब इसका टेम्परेचर आया साथियों हमारे सामने, तो इसका टेम्परेचर था 106.4 फ़ारेनहाइट। दो चीज साथियों, यदि कभी भी मधुमक्खी या कोई कीट पतंगे, जहरीले कीट पतंगे कहीं भी खाते हैं तो वहां टेम्परेचर इतना हाई नहीं हो सकता। तो क्या हो सकता है साथियों, इस बीमारी का नाम था Actinomycosis.
ये एक ऐसा रोग है जिसे मैं यूट्यूब पर डालूँगा, जिसे और किसानों को भी जानकारी हो।
जी हाँ साथियों, Actinomycosis के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो 104 से लेकर के 106 तक हो सकता है।
आपको ये दिखाना है कि इसको कल थोड़ा सा था, आज ज़्यादा हो गया। चारा नहीं खाया,
साथियों,
ठीक है।
ये तकलीफ जो होती है, ये डिजीज़ जो होती है साथियों, ये बहुत ही खतरनाक होती है। ये आँख को और कान को और उस साइड के जबड़े को बिल्कुल खराब कर देती है, उसकी मांसपेशी में भी सड़न पैदा कर देती है।
दो तो ये आइसोडोन लेके खड़ी वहाँ पे और सेफ्ट्रियाक्सोन लेके नहीं पर ले
साथियों, इससे पहले जो मैंने आपके सामने वीडियो डाली थी वो Actinomycosis थी, जिसमें पशु का आधा हिस्सा कान, आंख व उसके नथुने एक साइड के साथियों काम नहीं करते हैं और काम करते हैं तो बहुत कम।
लगा तो न्यू पैरों में जो दर्द है।
ये साथियों, ये जो वीडियो है ये टाइप टू के अंतर्गत है कि Actinomycosis सेकंड कंडीशन में इस प्रकार का भी हो सकता है। तो साथियों, इसका treatment कैसे किया जाए वो मैं आपको बताता हूं साथियों।
या खम्बा पर लपेट लिया है।
तो हमने इसका treatment क्या किया साथियों, इसका treatment में लिया हमने सेफ्ट्राइऑक्सोन तीन ग्राम। जी हाँ साथियों, सेफ्ट्राइऑक्सोन तीन ग्राम डिस्टिल वाटर में घोल करके इंट्रामस्कुलर पशु की गर्दन पर दिया गया। साथ में साथियों 40 लाख यूनिट के डबल पेनिसिलिन, जिसमें 80 लाख यूनिट बनाए गए और डिस्टिल वाटर में घोल करके साथियों इसे भी इंट्रामस्कुलर पशु की गर्दन पर दिया गया। साथ में साथियों 15 एम एल निमसुलाइड पैरासीटामोल। साथियों बड़े पशु के लिए भी इसे 15 एम एल ही देना चाहिए, क्योंकि 20 एम एल मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। और साथ में साथियों चौथा इंजेक्शन दिया गया आइसोडोन यानी आइसोफ्लूपिराडोन 5 एम एल पशु की गर्दन पर इंट्रामस्कुलर लगाया गया। साथियों इंजेक्शन लगाते समय पशु को पूर्ण रूप से नियंत्रित करना चाहिए। फिर उसके बाद में यदि आप फोर इंजेक्शन लगाना चाहते हैं, चार इंजेक्शन, तो दो इंजेक्शन एक साइड में दें और दो इंजेक्शन एक साइड में दें। दूसरा साथियों, इंजेक्शन पास पास न लगाएं, कम से कम एक इंजेक्शन से दूसरे इंजेक्शन की दूरी फोर इंच यानी चार इंच कम से कम होनी चाहिए या टू इंच कम से कम होनी चाहिए। फिर इसके बाद में साथियों जो इसका दूसरे दिन हमें रिजल्ट मिला वो किस प्रकार मिला वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूं साथियों, क्योंकि ये जो Actinomycosis बीमारी होती है साथियों, ये थोड़ा इसमें आपको भरोसा रखने की ज़रूरत होती है और ये पशु की जो बीमारी होती है साथियों धीरे धीरे सही होती है।
तो साथियों, दूसरे दिन जो इसको रिजल्ट मिला वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन किसी भी बीमारी तक पहुंचने से पहले साथियों आपको उसके लक्षणों के अकॉर्डिंग डिजीज तक पहुंचना होगा। फिर आप एक लक्षण को देखते हुए बीमारी को निश्चित नहीं कर सकते हैं, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा था। स्क्रीन पर मात्र साथियों आपको चेहरे पर एक साइड स्वेलिंग दिखाई दे रही थी सूजन रूप में, और दूसरी साइड बिल्कुल फ्रेश था। इसमें ऐसा भी शक हो सकता है कि कीट पतंगे ने खाई हो, लेकिन साथियों उस कंडीशन में टेम्परेचर नहीं होता है। तो टेम्परेचर होने के कारण इस बीमारी को डायग्नोसिस किया गया। अब दूसरे दिन इसको क्या दिक्कत थी, ये आपके सामने स्टेज है साथियों। ये जो स्टेज है ये दूसरे दिन की है। इसके चेहरे की तरफ आप देख पा रहे हैं जिस प्रकार आलू होता है साथियों, उबला हुआ आलू, उसकी खाल को हम छीलते हैं साथियों, उसकी ऊपरी परत को, तो इस तरह की कंडीशन निकलती है। अब थोड़ा पशुपालक से भी जानते हैं क्या दिक्कत है।
आज चारा खाया है इसने कुछ थोड़ा बहुत?
हाँ हाँ आइए।
घास खाई है आराम? घास खाई है? चलो आज दूसरा दिन है, अब देखो
पानी पियो सवेरे आना।
सुबह पानी भी पिया है।
हम्म।
चलो देखते हैं शाम को कितना आराम मिलता है। शाम को पता चलेगा पूर्ण रूप से। अब ये खाल इसकी छिलने लग गई है ना, ठीक है, अब दवा लगाते हैं तब पता चलेगा।
अब जो दूसरे दिन इसका treatment किया गया साथियों वो था 80 लाख यूनिट पेनिसिलिन और साथ में साथियों 10 एम एल जेंटामाइसिन और 5 एम एल आइसोफ्लूरापर्डोन इंट्रामस्कुलर लगाया गया। साथियों ये तीन टाइप के इंजेक्शन इसको इंट्रामस्कुलर दिए गए। अब इसको तीसरे दिन क्या रिजल्ट मिलता है साथियों, वो भी स्थिति मैं आपको दिखाना चाहता हूं। सेकेंड डे ये रिलीफ था और तीसरे दिन क्या रिलीफ होता है, चलिए साथियों वो भी मैं आपको दिखाता हूं। ये जो आज दिन है साथियों, ये तीसरा दिन है और इस हीफर के सामने थोड़ी सी घास रखी गई है। आपके सामने साथियों ऑनर द्वारा ये घास दी जा रही है और इसकी आंख में जो तीसरे दिन रिजल्ट मिला साथियों, इसकी तीसरे दिन जो आंख थी वो साथियों खुलने लगी थी और इसके जबड़े पर जो खाल थी साथियों वो भी धीरे-धीरे सही अवस्था में आती जा रही थी। इसी तरीके से साथियों यदि आप पशु का अच्छी तरह से treatment देते हैं तो उसे इसी प्रकार अचंभित करने वाला रिजल्ट मिलता है। ये देखिए साथियों, आज इसकी आंख थोड़ी खुलने लगी है और इसका जबड़ा भी थोड़ा काम करने लगा है और ये कितने प्यार से घास भी धीरे-धीरे खा रही है। साथियों ये जो buffalo है, ये इसका जो रिजल्ट था साथियों, वो भी बिल्कुल अचंभित कर देने वाला था। और ये buffalo सेवन डेज यानी इसका फाइव डेज कंटिन्यूस treatment चला था और सात दिन बाद इसे दोबारा जब चेक किया गया साथियों तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया था। और वो वीडियो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डालूंगा किसको कितना बेनिफिट है और आज इसकी कंडीशन कैसी है। थोड़ा पशुपालक को बोल दिया है कि वो व्हाट्सएप के ज़रिए इसकी वीडियो हमारे पास भेजेंगे। साथियों, इसका जो पाँच दिन तक जो treatment दिया गया था वो क्या था, तीसरे दिन क्या treatment लगा, चौथे दिन क्या treatment लगा और पाँचवें दिन क्या treatment लगा। जो लास्ट के तीन दिन थे साथियों वो सेम treatment थे। पहला इसके ऊपर जो मल्लम का प्रयोग किया गया साथियों वो था लोरेक्स ने ट्यूब को इसके जबड़े पे स्वेलिंग पे लगाया गया। साथ में आंख के भीतर साथियों पेंडस्टीन एस एच ट्यूब को अंदर लगाया गया और इंजेक्शन के रूप में साथियों 80 लाख यूनिट पेनिसिलिन, 10 एम एल जेंटामाइसिन और 15 एम एल सी पी एम, ये तीन टाइप के इंजेक्शन साथियों पशु को तीसरे दिन यानी थर्ड डे, चौथे दिन यानी फोर्थ डे एंड पांचवें दिन यानी फिफ्थ डे, इस तरीके से बारी बारी से साथियों तीसरे, चौथे और पांचवें दिन इस तरीके का treatment दिया गया। और इस treatment के बाद में साथियों ये जो हीपर है बिल्कुल स्वस्थ हुई और अच्छी तरीके से घास खाने लगी और इसके जबड़े पर साथियों जो ऊपरी जो खाल थी वो धीरे धीरे उतरने लगी और अंदर से दोबारा से उसमें खाल आने लगी और ये हीपर आज बिल्कुल फिट है और स्वस्थ है और दोबारा से अपनी ज़िंदगी जी रही है। धन्यवाद।